आज का हमारा टॉपिक है वर्ड प्रॉब्लम ऑन मनी। पैसों से मुतालिक आज वर्ड प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। सबसे पहला प्रॉब्लम देखते हैं। Together Sara and Asma have rupees two hundred and five, यानी सारा और आसमा दोनों के पास टोटल जो पैसे हैं वो टू हंड्रेड फाइव रुपीज़ हैं। They both want to buy equal things, दोनों ने बराबर चीज़ें ख़रीदनी हैं। How much should each spend, हमने ये देखना है कि दोनों को कितना कितना स्पेंड करना चाहिए, खर्च करना चाहिए कि दोनों के पास इक्वल चीज़ें आएँ। क्योंकि यहाँ पे इक्वल थिंग्स कहा हुआ है तो इसका मतलब हमने क्या करना है, टोटल अमाउंट को डिवाइड करना है किससे, सारा और आसमा दो लोग हैं तो इसको टू से डिवाइड करेंगे। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं रुपीस टू हंड्रेड एंड फाइव, इसको हमने क्या करना है, हमने डिवाइड करना है टू से। जब इसको टू से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। यहाँ डिवाइड करके देख लेते हैं साइड पे, टू हंड्रेड एंड फाइव अंदर आ जाएगा और बाहर लिखा जाएगा टू। इसको अब हमने टू से डिवाइड करना है तो टू टू का पेयर बना लेते हैं। टू टेन जार ट्वेंटी और इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, यहाँ पे फाइव नीचे आ जाएगा तो two four jar sorry two two jar four आएगा। यहाँ पे टू लिखा, टू टू ज़ार फोर और यहाँ पे वन पीछे बचा। तो इधर पॉइंट लगाएंगे, यहाँ पे ज़ीरो बढ़ाएंगे तो यहाँ पे आ जाएगा two five jar ten, two five jar ten, तो यहाँ पे ज़ीरो बच गया। यहाँ पे हम लिख लेते हैं two hundred and five divided by two किसके इक्वल आ गया, रुपीस आर एस यानी रुपीस, ये रुपीस की शॉर्ट फॉर्म है one hundred two point five. दोनों one hundred two point five rupees खर्च कर सकते हैं। तो इस बात को हमने वर्ड्स में लिख लिया, each can spend rupees one hundred two point five. Next question देखते हैं। Ahmed had rupees one thousand, Ahmed के पास वन थाउजेंड रुपीज़ थे। He bought a pair of socks for rupees one hundred fifty, उसने एक पेयर ऑफ सॉक्स खरीदा वन हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ में।
And a pair of gloves for rupees three hundred two. Three hundred two rupees में ए पेयर ऑफ ग्लव्स खरीदे। How much money did he have left? हमने ये देखना है कि उसके पास कितने पैसे बाकी बच गए। यहाँ पे वन थाउजेंड रुपीज़ शो किया हुआ है। फाइव फाइव हंड्रेड के दो नोट्स हैं जो मिलके वन थाउजेंड रुपीज़ बन जाता है। तो इस क्वेश्चन के मुताबिक हमने क्या करना होगा, हमने रुपीज़ वन थाउजेंड सबके साथ रुपीज़ है इसलिए मैं फ़िलहाल यूनिट नहीं लिख रही हूँ। वन थाउजेंड जो टोटल उसके पास है उसमें से हमें माइनस करना होगा किसको, one hundred fifty plus three hundred two को, क्योंकि पहले उसने वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ खर्च किए और फिर उसने खर्च किए थ्री हंड्रेड टू रुपीज़। तो टोटल जो उसने खर्च किए वो होगा one hundred fifty plus three hundred two rupees. तो थाउजेंड में से जितना उसने खर्च किया उसको माइनस करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। तो जैसे कि हम जानते हैं कि इस तरह के क्वेश्चंस में सबसे पहले हमें ब्रैकेट को सॉल्व करना होता है, तो इसलिए वन थाउजेंड को एज it is लिख लेंगे, माइनस ब्रैकेट को सॉल्व करें यानी वन हंड्रेड फिफ्टी को प्लस करें थ्री हंड्रेड टू में, तो ये क्या आ जाएगा, two plus zero two, five plus zero five, three plus one four, तो ये आ जाएगा four hundred and fifty two. Four hundred fifty two में वन थाउजेंड में से फोर हंड्रेड फिफ्टी टू को अब हमने माइनस करना है। तो अब हम इनको सब्ट्रैक्ट करके देखते हैं। यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करेंगे वन थाउजेंड में से फोर हंड्रेड फिफ्टी टू को, तो यहाँ पे लिखते हैं फोर हंड्रेड फिफ्टी टू, इनको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ से ज़ीरो में से टू सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकता, तो टेन से वन बोरो ले आएंगे, यहाँ पे टेन बन जाएगा, यहाँ से बोरो ले आएंगे, यहाँ टेन बन जाएगा और यहाँ पे नाइन रह जाएगा। तो टेन माइनस टू एट आ जाएगा। इसी तरह से नाइन माइनस फाइव फोर आ जाएगा और यहाँ पे भी क्या बचा था, नाइन, नाइन माइनस फोर फाइव, तो ये किसके इक्वल आया, फाइव हंड्रेड फोर्टी एट के। फाइव हंड्रेड फोर्टी एट रुपीस अभी उसके पास बचे हुए हैं। तो इस बात को हम वर्ड्स में लिखेंगे, he has rupees five hundred forty eight left. एक और क्वेश्चन देखते हैं, find the change when Ali buys four toys. Ali ने फोर टॉयज, फोर टॉय कार्स खरीदे हैं फॉर रुपीज़ फिफ्टी ईच, यानी हर टॉय कार की कीमत थी rupees fifty, and pays a five hundred note.
यानी कि अली ने फोर टॉय कार्स ख़रीदे हैं, हर टॉय कार की कीमत फिफ्टी रुपीज़ थी और उसने शॉपकीपर को फाइव हंड्रेड रुपीज़ का एक नोट पकड़ाया इस तरह का। तो अब हमने देखना है कि शॉपकीपर उसको कितना चेंज वापस देता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर हर टॉय कार की कीमत फिफ्टी रुपीज़ थी तो फोर टॉय कार की कीमत क्या होगी? जब फिफ्टी को हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो फोर टॉय कार्स की कीमत आ जाएगी। और हमने देखना है कि 500 में से इतने रुपीस जब चले जाएं तो पीछे क्या बचेगा, यानी कि हमने करना है 500 माइनस 50 मल्टीप्लाई बाई फोर। यहाँ हम 500 को एज इट इज़ लिख लेंगे, 500, और इसमें से अब माइनस करना है 50 मल्टीप्लाई बाई फोर क्या आ जाएगा, फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी आ जाएगा, क्योंकि 50 मल्टीपल ऑफ टेन है। तो फोर और फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे और ये ज़ीरो एज इट इज़ साथ लिख लेंगे। तो ये आ गया 500 माइनस टू हंड्रेड। फाइव हंड्रेड में से टू हंड्रेड माइनस करें तो क्या बचेगा, थ्री हंड्रेड। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे फाइव में से टू को माइनस करें तो थ्री आ जाएगा, फिर ये दो ज़ीरो साथ लिख लेंगे। तो इसका मतलब शॉपकीपर उसको कितना चेंज देगा, रुपीस थ्री हंड्रेड उसको चेंज देगा। तो यहाँ हम लिख लेते हैं he will get a change of rupees three hundred. इस तरह से आज हमने वर्ड प्रॉब्लम्स और मनी से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम सॉल्व किए।